हेलो एवरीवन, तो आज दिवाली की फिफ्थ सीरीज में मैं लेके आई हूँ एक बहुत ही चटपटी नमकीन एक कप रवा और आधा कप पोहा से बनने वाली बहुत टेस्टी बनती है, बनाना बहुत ही ईजी और महीने दो महीने आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। एक बड़ा सा बोल लेना है और इसमें लेंगे हल्का गुनगुना पानी या रूम टेम्परेचर पानी और इसमें ऐड करेंगे ये एक कप रवा। इसको अच्छे से मिक्स करना है, इसमें लम्स ना पड़े इसलिए कंटिन्यू थोड़ा थोड़ा सा ऐड करके मिक्स करते जाना है। पानी इतना ऐड करिएगा कि रवा जो है फूलने के बाद बिल्कुल सूख जाए और इसी में ये धुला हुआ पोहा ऐड कर देंगे। पोहा को मैंने पहले ही धुल के मतलब रख लिया था और इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और एक से दो चम्मच तक कुकिंग ऑयल मतलब रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे या बटर। इससे जो सेव बनते हैं रवा के वो बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। तो इस तरीके से मिक्स करके लगभग दस मिनट के लिए कवर करके रख देते हैं। और यही मैंने लिया है दो उबली हुई आलू, इससे सेव में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो उबली हुई आलू का छिलका अलग करके इस तरीके से महीन वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से कद्दूकस कर लेना है और अब इसको भी साइड से रख देते हैं। जब तक कि मैंने यहाँ लिया है कुछ ड्राई फ्रूट्स जिनको हमको हल्का तेल या घी में फ्राई करना है। तो यहाँ मैंने ये सारी चीज़ें ली हैं, मूंगफली है, कुछ ड्राई फ्रूट्स, काजू बादाम, किशमिश है, नारियल है, मखाना है, जो भी चीज़ें आपको ऐड करना है। अब यहाँ एक कढ़ाई लेते हैं और इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा तेल या देसी घी। और अब इसको गर्म होने के बाद यहाँ ऐड करेंगे मूंगफली और मूंगफली को हल्का सा फ्राई कर लेना है, इतना कि जब तक ये क्रैक नहीं होने लगते तब तक इसको फ्राई करना है। जैसे हल्का क्रैक होने लगेंगे और क्रंच आ जाएगा, बस ये कि कलर ज़्यादा डार्क मत करिएगा। यही लेना है ये नारियल, जो कि सूखा हुआ नारियल है, इसमें ऐड करके इसको भी फ्राई कर लेंगे। जिन चीज़ों में थोड़ा सा टाइम लगता है उनको पहले ऐड करेंगे, बाकी आप काजू बादाम किशमिश जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स ऐड करना है आप इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं या आप स्किप कर सकते हैं। इसी तरीके से एक एक करके चीज़ें इसमें ऐड करना है और इसको फ्राई करते जाना है। यही लास्ट में मखाने ऐड करेंगे और अब सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। इसको भी रोस्ट कर लेना है इस तरीके से। अब कुछ मसाले ऐड करेंगे इसमें अच्छा सा फ्लेवर लाने के लिए, जैसे कि चाट मसाला हो गया या अमचूर पाउडर हो गया, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर हो गया, शक्कर मतलब पिसी हुई शक्कर का पाउडर ऐड कर दीजिए, लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दीजिए, जो भी चीज़ें आपको ऐड करना हो इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए। तो बढ़िया सी ये सारी चीज़ें ऐड कर दीजिए इसमें और इसको मिक्स कर लीजिए, जिससे इसका जो टेस्ट है ना हल्का खट्टा चटपटा सा आ, मीठा सा टेस्ट आता है। और नमक स्वाद अनुसार लास्ट में ऐड करके थोड़ा सा इसमें चाट मसाला ज़रूर ऐड करिएगा, बहुत ही चटपटा टेस्ट आ जाता है। थोड़ा सा और ज़्यादा खट्टा फ्लेवर चाहिए ना तो इसमें साइट्रिक एसिड मतलब नींबू का फूल उसको पीस के आठ दस दानों को पीस के ऐड कर दीजिएगा। अब इसको साइड से रखते हैं जब तक ये ठंडा होता है। और ये जो हमने रवा और पोहा फुला के रखा था, ये भी फूल के रेडी हो गया, लगभग दस से पंद्रह मिनट हो भी गए हैं। अब इसको अच्छे से मैश करना है। फूलने के बाद ना बहुत सॉफ्ट हो जाता है। इस तरीके से हाथ से मैश कर लीजिएगा, क्योंकि मिक्सी में करेंगे तो बहुत गीला हो जाएगा। और यही आलू ऐड कर देंगे, फिर भी लग रहा है कि गीला हो गया है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। या तो आप रवा का पाउडर बना के ऐड कर दीजिए, पीसी हुई रवा, मतलब रवा को बिल्कुल महीन कर लीजिए, या आप यहाँ थोड़ा सा चावल का आटा ऐड कर सकते हैं। अब इसको मिक्स करना है, मिक्स करके बिल्कुल इस तरीके से डो जैसे तैयार कर लेना है। ये देखिए, अब अगर चिपक रहा हो तो थोड़ा सा हाथ में तेल लगा के या डो में तेल लगा के अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिएगा, फिर ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। ये देखिए, इस तरीके से ये डो जैसे तैयार कर लेना है। अब इस तरीके से सेव वाली मशीन हो तो उससे बना सकते हैं या किसी पॉलीथीन में भी भर के छोटे-छोटे से इसके सेव बना सकते हैं। तो यहाँ हम दो तरीके से सेव बनाएंगे। पहले तो ये मोटा वाला सेव बनाते हैं। तो ये मोटा वाला ये प्लेट ली है मोटे वाले सेव की, अच्छे से तेल से ग्रीस कर लेना है पूरे मशीन को और जो प्लेट है उसको भी। और अब इसके अंदर डो डाल के मशीन को सेट करना है। इससे पहले मैंने चकली भी बनाई थी इसी मशीन से, अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी चकली बनके तैयार हुई थी घर की चीज़ों से, बहुत ही सस्ते में। इस तरीके से मशीन तैयार करने के बाद यहाँ तेल गर्म कर लिया है और तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है, मतलब ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं करना है, मीडियम इतना कि जब आप इसको मतलब डालेंगे, सेव बनाएंगे तो हल्के से बबल्स आएँ, बस इतना ही, क्योंकि अगर ज़्यादा तेल गर्म हो जाएगा ना तो बहुत जल्दी डार्क हो जाएगा। तो यहाँ तेल के ऊपर ही इस तरीके से मशीन के हैंडल को घुमाते हुए और ये सेव बना लेना है। तो पहले तो मैं मोटे वाले सेव बना रही हूँ, फिर इसके बाद पतले वाले भी बनाऊँगी। तो ये देखिए, इस तरीके ना बहुत ही कम टाइम में ढेर सारे सेव बन के तैयार हो जाते हैं, जिनको आप महीने दो महीने आराम से स्टोर करके खा सकते हैं। तो अभी इसको चलाना नहीं है जब तक कि थोड़ा सा हार्ड नहीं हो जाते हैं। इस तरीके से आप किसी चम्मच से या कढ़ाई को ही इस तरीके से हिला के और सेव को अपनी जगह से थोड़ा सा हटा दीजिए, जिससे कि ये नीचे चिपके नहीं और आराम से फैल के पक सके। जैसे ही थोड़ा सा हार्ड हो जाते हैं तो अब आप चाहो तो जैसे भी इसको फ्राई कर लीजिए उलट पलट के, और फिर जैसे ही हल्का सा कलर इसका डार्क हो जाता है, क्रंची हो जाते हैं, तो निकाल के रख दीजिए। अब इसको निकालने के बाद हम यहाँ बनाएंगे पतले वाले सेव। तो ये पतले वाले सेव की प्लेट लगा के और अंदर डो भर के और फिर से इसको सेट करके ना सेम तरीके से पतले वाले सेव बना लेना है। इसको फ्राई करने में टाइम कम लगता है क्योंकि तेल भी पहले से ज़्यादा गर्म भी है और पतले होते हैं तो जल्दी फ्राई भी हो जाता है। तो इसमें जैसे ही इस तरीके से आप सेव ऐड करेंगे तुरंत बबल्स आने लगते हैं और जैसे ही हल्का सा हार्ड हो जाता है ना तुरंत पलट के और दूसरे साइड फ्राई करके और फिर आप निकाल लीजिएगा, क्योंकि बहुत जल्दी इसका जो कलर है वो बहुत जल्दी डार्क होने लगता है। तो ये देखिए बचे हुए सेव इसी तरीके से फ्राई कर लेना है और यहाँ मैंने ये ढेर सारे सेव बना के रख लिए हैं, कुछ पतले हैं कुछ मोटे हैं। तो हाथ से थोड़ा सा इसको तोड़ लीजिए क्योंकि थोड़ी सी बड़े बड़े साइज़ के हैं जो कि नमकीन में कम अच्छे लगते हैं। बाकी की चीज़ें तो हमने पहले ही तैयार करके रख ली है, अब सारी चीज़ों को बस मिक्स करना है। तो वो सारे ड्राई फ्रूट्स में सारे मसाले भी मिक्स थे और यहाँ ये सेव को इसमें मिक्स कर देना है, मतलब उसी ड्राई फ्रूट्स के साथ। तो एक बड़े बर्तन में सारी चीज़ें ट्रांसफ़र करके और बस इसको मिक्स करके किसी एयर टाइट डब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं। तो लास्ट में यहाँ थोड़ा सा करी पत्ता फ्राई करके ऐड कर दीजिएगा और बाकी की चीज़ें सारी मैंने ऐड ही कर दी थी मिक्स करके। अब हम चलते हैं इसको स्टोर करके रख देते हैं। आप भी ट्राई करिएगा, आप लोगों को भी बहुत टेस्टी लगेगा। अगर आपने एक बार बना लिया ना तो हर बार महीने दो महीने में बनाने का मन करेगा और बहुत टेस्टी लगती है ये, बहुत ही हेल्दी भी होती है। तो चलिए हम मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।